हम सब यंग दिखना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा दिनों तक aging से दूर रहना चाहते हैं। फिर कौन से ऐसे फैक्टर हैं जिसके कारण जल्दी aging होने लगती है? aging में एक्चुअली स्किन में होता क्या है? कौन सी क्रीम सबसे पहले आपको स्टार्ट करनी चाहिए जब आप anti-aging क्रीम्स के बारे में सोच रहे हो? और सही एज क्या है anti aging skin care routine start करने की? नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर इप्सिता जौहरी और ये सारे सवालों के जवाब मैं आज इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो सबसे पहले जानते हैं aging होती क्यों है। आपका स्ट्रेस लेवल, आपकी डाइट, आपके जीन्स, अल्कोहल, स्मोकिंग या आपकी ओवरऑल lifestyle, सारी चीज़ें कंट्रीब्यूट करती हैं जल्दी aging होने के लिए। एज सभी की बढ़नी है, बट आप देखेंगे कि सेम एज पे 35 पे या 45 पे आप देख सकते हैं कुछ लोग ज़्यादा एज में ज़्यादा दिखने लगते हैं, कुछ लोग ज़्यादा समय तक यंग दिखते रहते हैं। इसमें एक बहुत बड़ा रोल जीन्स का तो है, बट आपकी lifestyle उतनी ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप ज़्यादा स्ट्रेस लेंगे तो स्ट्रेस हार्मोन्स रिलीज होंगे, जिसके कारण ज़्यादा सैगिंग और aging के साइंस दिखेंगे। आपने देखा होगा स्ट्रेस या टेंशन लेने से काफ़ी ज़्यादा झुर्रियाँ जल्दी स्किन पे आने लगती हैं। इसके साथ ही अगर आप मील्स स्किप करते हैं, टाइम पे खाना नहीं खाते या न्यूट्रिशियस डाइट नहीं लेते, उससे भी aging के फैक्टर ज़्यादा ट्रिगर्ड हो जाते हैं। और अगर आप सबसे मेजर चीज़ सन प्रोटेक्शन ना करें, तब भी सनलाइट के कारण आपके स्किन पे फोटो aging होने लगती है, जिसके कारण बहुत ही तेज़ी से aging के साइंस दिखते हैं। अब हम जानेंगे कि anti aging skin care routine किस एज में स्टार्ट करना चाहिए। तो 25 से 28 के बीच सबसे ज़्यादा aging स्टार्ट हो जाती है। ऐसे में आप देखेंगे कि आपकी स्किन टाइप चेंज होती है, ड्राई थी तो ऑयली या ऑयली से ड्राई, इसी तरह कॉम्बिनेशन स्किन होने लगे, या फिर आपको लगे आईज के अराउंड ज़्यादा ड्राई हो रहा है, लिप्स के अराउंड पिगमेंटेशन आ रहा है, ये कुछ चेंजेस हैं जो आप नोटिस कर सकते हैं। इसके साथ ही फोरहेड पे या आईज के पास छोटी फाइन लाइन्स या झुर्रियाँ दिखना, ये सब साइंस दिखने चालू हो जाते हैं। इसलिए 25 से 28 के बीच आप एक स्किन केयर रूटीन स्टार्ट कर लें तो बेहतर होता है। अब कौन सी ऐसे चेंजेस हैं जो स्किन पे आते हैं अगर हमारी स्किन एज कर रही होती है? चार ऐसे चेंजेस हैं जो आपकी स्किन पे होते हैं अगर आपकी स्किन एज हो रही है। स्किन सेल टर्नओवर टाइम कम होना। एक छोटे बच्चे की जो सॉफ्ट स्किन है वो हर 3 से 4 दिन में रिजुविनेट होती है, यानी डेड स्किन निकल के न्यू स्किन आती है, इसलिए वो स्किन सॉफ्ट होती है। बट एज के साथ 25 से 28 साल के बाद आप देखेंगे कि ये जो नॉर्मल स्किन साइकिल है ये बहुत डिलेड हो जाती है। 28, 30, 35 दिन में वो डेड स्किन निकल रही है, इस वजह से एक रफनेस स्किन पे आती है। दूसरी चीज होती है कोलाजन का कम होना और इलास्टिन का कम होना, जिसके कारण स्किन में ओपन पोर्स, रिंकल्स, फ्लैसिडिटी या लैक्सिटी या सैगिंग, इस तरह के चेंजेस आते हैं। और इसके साथ ही होता है फ्री रेडिकल डैमेज, यानी सनलाइट या लाइट के एक्सपोजर से स्किन पे फ्री रेडिकल्स बनते हैं जो कि स्किन को और ज़्यादा डल और एजेड दिखाते हैं। अब ये सारी चीज़ों से बचने के लिए किस तरह का स्किन केयर रूटीन आपको फॉलो करना चाहिए?
तो सबसे पहले ये जानिए कि पहली anti-aging क्रीम होती है अंडर आई क्रीम। अगर आप अंडर आई क्रीम स्टार्ट करते हैं तो आई के अराउंड aging को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। आई के अराउंड की स्किन सबसे थिन होती है, इसलिए अंडर आई स्किन सबसे इंपॉर्टेंट है। इसके साथ ही एक अच्छा मॉइस्चराइजर, सनस्क्रीन और फेस वॉश जो आपके स्किन टाइप के अकॉर्डिंग हो। साथ में सेरम यूज करिए। मॉर्निंग में विटामिन सी और हाइलुरोनिक एसिड ऐसे सेरम हैं जो मोस्टली सबको सूट करते हैं। और नाइट टाइम के लिए अगर हम देखें तो रेटिनॉल आप यूज कर सकते हैं अगर झुर्रियाँ दिखना चालू हो चुकी हैं। अगर आप सिर्फ ब्राइटनिंग चाहते हैं विटामिन सी भी रीअप्लाई कर सकते हैं। पिगमेंटेशन इश्यूज हो तो ग्लाइकोलिक एसिड या कोजिक एसिड इंक्लूड करिए अपने नाइट टाइम रूटीन में। इसके साथ ही अगर आपकी स्किन बहुत सेंसिटिव है और आपको ये सारी चीज़ें सूट नहीं करती तो भी एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जो आपको सूट करेगा, वो है पेप्टाइड्स। तो अब आप anti-aging secrets जान चुके हैं और जल्दी से अपना anti aging skin care routine start करिए। कोई क्वेरी हो तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछिए। एक सबसे बड़ा सीक्रेट जो अभी तक मैंने नहीं बताया वो है स्किन treatments. कौन से treatments हम कर सकते हैं anti-aging के लिए, एज के अकॉर्डिंग और इंडिकेशंस के अकॉर्डिंग। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो मुझे नीचे कमेंट्स में बताइए, मैं इसके बारे में एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगी। This is doctor Ipshita Johri signing off. नमस्कार।